Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों यहाँ पर एनबीसीसी के शेयर होल्डर्स के लिए यहाँ पर एक और अच्छी खबर है, तो उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आपको रोज इसी तरीके की अपडेट चाहिए तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपको रोज ये सारी अपडेट्स हमारे चैनल के ऊपर मिलने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर एनबीसीसी को नया ऑर्डर मिला है और वो भी 1356 मतलब 1356 करोड़ का यहाँ पर उनको ऑर्डर मिला है। और वो किसके लिए मिला है? क्योंकि वो रीडेवलपमेंट करने के लिए नेताजी नगर का, जो कि न्यू दिल्ली में है। देखा जाए तो यहाँ पर जो एनबीसीसी में पिछले साल जो उनके ऑर्डर्स बुक में जो दिक्कतें आ गई थी, वो दिक्कतें अब मुझे थोड़ी सी हटती हुई नजर आ रही है। देखिए पिछले साल क्या हुआ था, एनबीसीसी में कोई ऑर्डर्स ही नहीं आ रहे थे, पूरा रेवेन्यू अगर आप देखोगे, प्रॉफिटेबिलिटी अगर आप देखोगे तो बिल्कुल एकदम कम हो गई थी, मतलब पानी हो गई थी एक तरीके से। लेकिन एक बार वापस से इसको लगातार ऑर्डर्स मिल रहे हैं और जो ऑर्डर बुक है वह बढ़ती जा रही है, क्योंकि देखा जाए एनबीसीसी के शेयर होल्डर्स के लिए बहुत ही अच्छी बात है। और आने वाले समय में मेरे ख्याल से ये ऑर्डर बुक अगर और बढ़ती चली जाती है तो ये उनके शेयर होल्डर्स के लिए भी और एनबीसीसी के लिए भी बहुत अच्छी बात होगी। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे ख्याल से तो बहुत ही अच्छी बात ये है। लेकिन दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि अगर आप देखोगे इसका मार्केट कैप जो है वो सिर्फ 8271 करोड़ का है, मतलब स्मॉल कैप कंपनी है। लेकिन अगर आप वैल्यूएशन point of view से भी अगर आप देखोगे तो इंडस्ट्री का पी यहाँ पे 24 का है और आपको कंसोलिडेटेड बेसिस पर भी महंगा मिल रहा है और स्टैंड अलोन बेसिस पर भी ये शेयर आपको अभी महंगा मिल रहा है। लेकिन देखिए जो पिछले साल जो इसकी जो धंधे की मैंने आपको बताई, जो प्रॉफिट गिर गया था, रेवेन्यूज गिर गया था उसकी वजह से, लेकिन अब यहाँ पर रेवेन्यूज बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ती हुई नजर आ रही है, तो इसीलिए रिकवरी देखने को मिल रही है। तो ये जो पीई है ये मार्च 2020 तक की जो कंपनी की अर्निंग थी उसके ऊपर है। तो अभी मार्च 2021 तक की जो अगर देखा जाए टोटली जो अगला जो क्वार्टर ये अभी खत्म होने वाला है, तो तब मेरे ख्याल से इसका जो वैल्यूएशन होगा वो एक अच्छा वैल्यूएशन निकल कर आएगा। अगर आप देखोगे तो प्राइस टू बुक अगर आप देखोगे तो ये भी ज़्यादा टाइम्स नहीं है, सिर्फ 5 टाइम्स आपको प्राइस टू बुक रेशियो पे ये अभी मिल रहा है। लेकिन देखिए इस बार इसकी जो ऑर्डर बुक स्ट्रांग हुई है तो उसकी वजह से इसकी बुक वैल्यू भी बढ़ेगी। तो ये अगर वैल्यूएशन point of view से अगर हम बात करें तो वैल्यूएशन ठीक ठाक है। लेकिन देखिए जो हर गवर्नमेंट स्टॉक से हमारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं कि डिविडेंड हमको अच्छा खासा मिल जाएगा, तो इसमें एक, एक इशू ये है कि डिविडेंड नहीं के बराबर है, सिर्फ 0.29% का डिविडेंड यील्ड यहाँ पर मिल रहा है। क्योंकि देखा जाए गवर्नमेंट स्टॉक से हमारी एक्सपेक्टेशन होती है कि हमको 4 टू 5% का डिविडेंड मिले, क्योंकि ये स्टॉक पूरा नहीं कर पा रहा है।
अब देखिए, अब धंधा देखिए, ऑलमोस्ट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो धंधा पानी हो गया। मतलब कहाँ कंपनी का दस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू था और वो रेवेन्यू सीधा लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का हो गया, जो कि एक बहुत ही इश्यूज वाली बातें पैदा करता है। और देखिए यहाँ पे कंपनी ने 2018 से 19 वाले फाइनेंशियल ईयर में 370 करोड़ कमाए थे मुनाफे में, और यहाँ पे ये मुनाफा सिर्फ 70 करोड़ हो गया। तो इसीलिए आपको ये वैल्यूएशन थोड़ा सा हाई हाईली वैल्यूएशन लग रहा है, मतलब थोड़ा सा ओवर वैल्यूड लग रहा है। ऐसा नहीं है इस बार रिकवरी देखने को मिली है। देखिए पिछले साल टोटल 5440 करोड़ का ही कंपनी का रेवेन्यू था, जबकि अभी लगभग अगर आप देखोगे तो कंपनी को अभी ही यहाँ पे साढ़े तेरह सौ करोड़ के लगभग का ऑर्डर मिल गया है। तो इस बार बता रहा रिकवरी आ रही है। अब यहाँ पे आप देखोगे एनबीसीसी को अगर आप देखोगे तो ये देखिए 145 का इसका हाई आपको मिल रहा 45 पे, मतलब अपने आधे से भी आधे दाम पे ये शेयर आपको अभी मिल रहा है। तो देखिए मेरे ख्याल से अगर एनबीसीसी की अगर मैं बात करूं तो देखिए जो पोर्टफोलियो का अलोकेशन होता है, मतलब अगर आपने Share Market में अगर आपको एक लाख रुपए डालने हैं तो मेरे ख्याल से इसमें आपका टू से थ्री परसेंट से ज़्यादा का अलोकेशन नहीं होना चाहिए। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये एनबीसीसी जो स्टॉक है ये गवर्नमेंट स्टॉक है। तो अभी एक्चुअल में क्या हो रहा है कि जो गवर्नमेंट स्टॉक्स होते हैं उसके अंदर अगर आप देखोगे तो एफ I I का जो इन्फ्लोज है, मतलब जो एफ I I का इन्वेस्टमेंट होता है वो एकदम नी के बराबर होता है। मतलब जितने भी अगर आप देखोगे गवर्नमेंट बैंक्स हो गए, सिर्फ एस बी आई है जिसकी जिसके अंदर एफ I I की होल्डिंग अच्छी खासी है। देखिए ऐसा नहीं बोल रहा हूँ एनबीसीसी मतलब जितने भी गवर्नमेंट स्टॉक्स है इसके अंदर एफ I invest नहीं करते हैं, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, करते हैं, लेकिन जो उनका जो इंप्रेशन, जो जो इन्वेस्टमेंट उनका हमको प्राइवेट में देखने को मिलता है वो हमको यहाँ पे पब्लिक सेक्टर में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है। तो इसलिए इसकी वजह से क्या होता है एक्चुअल में कि जो शेयर का प्राइस होता है वो ज़्यादा बढ़ता नहीं है और ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो कॉन्सोलिडेट करता है और थोड़ा सा न्यूज बेसिस पर आपको इसमें अच्छी खासी ऊपर नीचे चढ़ाव देखने को मिलती है। क्योंकि एक बड़ा रीजन है कि मैं अपने पोर्टफोलियो में गवर्नमेंट स्टॉक को ज़्यादा अलोकेशन नहीं देता हूं। देखिए लेता हूं, ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि मैं गवर्नमेंट स्टॉक को बाय नहीं करता हूं, मैं करता हूं और मैं इसलिए बाय करता हूं क्योंकि देखिए मेन तो अच्छा खासा डिविडेंड मिल जाता है, तो डिविडेंड स्टॉक भी आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए। देखिए वो एज वो ऐसा रोल प्ले करते हैं कि आपके अंदर एक अच्छा खासा कैश इन्फ्लोज भी हो। तो कि अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आप चाहते हो कि आपको थोड़ा सा कैश इन्फ्लोज भी मिले, तो इसलिए होना चाहिए। तो इसीलिए मेरा मेरा जो पूरा पोर्टफोलियो का अगर आप अलोकेशन देखोगे तो मेरा मेन टारगेट रहता है कि मैं टेन टू फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा गवर्नमेंट स्टॉक को बाय नहीं करूं। अब देखिए जो थोड़े से स्टॉक्स है जिसके अंदर एफ I S का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है, जैसे I R C T C, तो ऐसे स्टॉक को मैं थोड़ा सा उन गवर्नमेंट स्टॉक से अलग बिलीव करता हूं। क्योंकि देखिए अलोकेशन बहुत ज़रूरी है, आपको किसमें कितना अलोकेशन चाहिए उसके हिसाब से आपको काम करना चाहिए। तो अब यहाँ पर एनबीसीसी में जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट किया हुआ है मेरे ख्याल से बने रहिए, और जिन लोगों को अभी इसमें इन्वेस्टमेंट करना है तो मैं यही बोलूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा two to three percent, two to three percent से पूरा अपने पोर्टफोलियो का अलोकेशन इसको मत दीजिएगा। और शॉर्ट टर्म के लिए यही बोलूंगा कम से कम 50 के प्राइस लेवल के लिए वेट कीजिए, वो एक अच्छा खासा रजिस्टेंस इसके लिए बना हुआ है। तो 51 52 के प्राइस लेवल पे आप बाय कीजिए और टारगेट रखिए 57 एट का। ओके दोस्तों, तो मैं होप करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूँगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और रोज़ इसी तरीके की अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, thank you, have a nice day.